Good morning everyone, welcome back to my channel. स्वागत है आप सबको मेरा यूट्यूब चैनल पर। और अभी है मॉर्निंग का टाइम और आज है द्वादशी। आज एकादशी का व्रत खोलना था, हमें पारण करना था। तो ये देख रहे हैं ना आप, दो चावल के दाने, ये है महाप्रसाद, पूरी है ना, पूरी का जगन्नाथ जी का प्रसाद है ये महाप्रसाद। तो ये हमें बहुत ही सौ मतलब कि भाग्य से मिला है ये। आ, मंदिर के एक भैया है, उन्होंने हमको दिया ये प्रसाद। तो इसी से व्रत पहले खोल लेती हूँ मैं, और उसके बाद मैं अरहर की दाल और रोटी खाती हूँ। तो वही मैं बना रही थी, रोटी और अरहर की दाल। पहले हमने गर्म पानी और चावल के दाने से व्रत खोल लिया है। और वैसे भगवान जी को भी चावल भोग लगाना चाहिए, चावल का कुछ पकाया हुआ। तो वैसे मेरा ना निरामिष कोई बर्तन नहीं है, तो इसीलिए हम कुछ पका कर नहीं दे पाते हैं भगवान जी को, भोग नहीं लगा पाते। तो हम ना क्या करते हैं, उनका जो प्रसाद की थाली है उसमें चावल के दाने रख देते हैं, तो वही से वही भी वो भी खा लेते हैं हम। तो भगवान जी का भी चावल देना हो गया, हमारा भी खाना हो गया। तो क्या, क्योंकि द्वादशी के दिन हम जो भगवान जी को खिलाएंगे वो हम खाएंगे, और उनको अगर चावल नहीं देंगे तो हम कैसे खाएंगे, इसीलिए उनको चावल के दाने देते हैं, फिर हम खाते हैं। और वो जो महाप्रसाद है वो अलग से हम रखे हुए हैं, वो भगवान जी को नहीं चढ़ाते हैं, वो तो पहले से भगवान जी खाए हैं, तो इसीलिए वो अलग से रखा है, वो सिर्फ हम व्रत खोलते हैं उसी से। और उसके बाद हमने चाय भी बनाए थे और रोटी और अरहर की दाल, तो वो भी हम लोगों ने खा लिया था। और चाय मैंने अभी भी नहीं पी हूँ, कि मैं सोच रही थी कि चलो पहले ये कपड़ा जो है ये डाल कर आती हूँ, उसके बाद मैं चाय पीऊँगी। तो अभी मैं कपड़ा डाल कर जा रही हूँ और फिर मैं चाय पीऊँगी। और हस्बैंड जी को चाय दे दिया है हमने, वो मार्केट जाएंगे, क्यों है क्योंकि आज है संडे, और संडे के दिन तो हम लोगों का सब्जी मार्केट जाना पड़ता है, इसीलिए। और आज फिर से ये बटरफ्लाई यहाँ पर आया है और मेरे बेटी वीडियो कर रही थी, बोल रही थी अभी शायद रोज़ ये बटरफ्लाई यहाँ पर आएगी। तो मैंने बोला ठीक है, अच्छी बात है, अगर कुछ फ्लावर भी होता इसमें तो उसका मज़ा आ जाता बैठने में, <laughs> इसीलिए। और फिर हमको भगवान जी का बर्तन भी साफ़ करना था, वो वही हम साफ़ कर रहे हैं भगवान जी का बर्तन, कपड़ा वपड़ा वो हम ऐसे ही रख दिए थे, क्योंकि पूजा करने के बाद, क्योंकि पहले व्रत खोल लेते हैं पूजा करने के बाद, उसके बाद हम भगवान जी का बर्तन धोएंगे। तो व्रत हमने खोल लिया, उसके बाद भगवान जी का बर्तन धोया, कपड़ा दिया और चाय भी पिए। तो अभी मैं ना बाहर जाऊंगी क्योंकि मेरे बेटी उठ गई है सोकर, तो उसको ना खाना था मतलब कि बिस्किट, एक कुकीज़ है, चॉकलेट कुकीज़ तो उसको वो खाना था सुबह सुबह। तो मैं अभी जा रही दुकान, यहाँ पर पास में ही है तो वो वो खाना था वही लाने के लिए मैं अभी जा रही हूँ। और साथ में मैं और एक बिस्किट के पैकेट भी लेकर आऊँगी। तो वो ले आकर उसके बाद आ, मैंने उसको दिया वो तो खा ली और मैं अभी किचन में चली गई हूँ खाना बनाने के लिए। तो आज मैं बना रही हूँ पत्ता गोभी की सब्ज़ी। और यहाँ पर देखो कैमरे को ठीक करते करते ना मेरा मोबाइल यहाँ पर एकदम गिर ही गया। मेरा ये नया वाला मोबाइल है, ये देखो गिर गया मेरा मोबाइल। तो ये मेरा नया वाला मोबाइल है और हस्बैंड जी पास में ही थे तो वो बोल रहे थे ये अगर मतलब गोरिल्ला ग्लास नहीं होता तो ये शायद ख़राब हो जाता। इसीलिए वो ऐसे मोबाइल लिए हैं ताकि ये जो जितना भी गिरे वो जल्दी से ख़राब ना हो, क्योंकि मेरा मोबाइल तो जब भी वीडियो बनाऊंगी ना तब भी गिरेगा ही गिरेगा, कभी सेट नहीं होगा, कभी इधर उधर से गिर ही जाएगा। और यहाँ पर ना मैं फ़ोन में मेरे माँ से बात कर रही थी, मेरे माँ एक जगह जा रही थी तो वो उनको ना टोटो की आवाज़ से कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। उनको हम बार बार बोल रहे थे कि जब आप उतरोगे तब फ़ोन करना, हमें फ़ोन <laughs> करना, तो उनको सुनाई नहीं दे रहा था, तो इसलिए बार बार हम बोल रहे थे। और यहाँ पर मेरा सब्ज़ी भी पक गया था। ये पत्ता गोभी, आलू, मटर और गाजर की सब्ज़ी है। और ये वाला सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बना था और इसको हमने एकदम सूखा सूखा कर कर बनाया है। और साथ में है अरहर की दाल जो मैं सुबह बनाई थी, तो वो दाल है। और फिर मैं बनाऊंगी ये पकोड़े, मिर्ची के पकोड़े। ये वाले पकोड़े ना हस्बैंड जी वो रास मेले में खाए थे और ये बहुत ही टेस्टी लगा था। तो हम तो उतना टेस्टी बना नहीं पाएंगे क्योंकि वो लोग ना बड़े वाले कढ़ाई में बहुत ज़्यादा तेल देकर बनाते हैं और हम तो मतलब कम तेल दिए हैं यहाँ पर। और मिर्ची जो है इतना लंबा लंबा सा है तो ये ये कढ़ाई में नहीं जाएगा। और मेरा जो बैटर है ये भी थोड़ा सा बनाई हूँ मैं, और ऐसे चम्मच से लग, चम्मच से लगा लगा कर मैं कढ़ाई में दिया है, तो पता नहीं कैसा बनेगा। उसके बाद मैंने, मेरे पास एक आइडिया है कि क्यों ना मैं मिर्ची को फाड़ दूँ, फाड़ने से शायद उसका थोड़ा सा अच्छे से हो पाएगा। तो इसीलिए मैं ना फिर मैं मिर्ची को बीच में इसे फाड़ दिया, फाड़ कर फिर पकोड़े बनाए। और एक मिर्ची का मैं एकदम मतलब पूरा ही बना दिया था, उसको मैंने फाड़ा नहीं था, मतलब कि एकदम आधा नहीं किया था। बाकी दो मिर्ची का हमने बीच में से फाड़ दिया था। तो टोटली तीन मिर्ची का हमने पकोड़े बनाए थे। तो पकोड़े मतलब चावल से खाने से पहले ऐसे ही हवा हो गई, मतलब कि ऐसे खाते खाते हवा हो गई। थोड़ा सा बैटर बचा था तो मेरे बेटी को मिर्ची का पकोड़े अच्छा नहीं लगा, तो हम उसके लिए आलू का पकोड़े बनाया था।
आलू का पकौड़े भी ऐसे ही हवा हो गया मतलब कि चावल के साथ नहीं खाने का ज़रूरत नहीं था, ऐसे ही गर्मा गर्म ले लेकर खाकर ख़त्म कर दिया। और अभी मैं बनाऊंगी पनीर की सब्ज़ी। तो आज हस्बैंड जी पनीर लाए हैं और आज सब्ज़ी मार्केट में ना मेरी बेटी भी गई थी सब्ज़ी लाने के लिए, तो वो भी गई थी। और हमने आज बनाया है बैगन का फ्राई और पत्ता गोभी की सब्ज़ी और पनीर की सब्ज़ी और दाल और साथ में पकोड़े। तो इतना सारा बन गया था। और निरामिष के दिन थोड़ा सा ज़्यादा बन जाए तो खाने में तो अच्छा लगता है, बनाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है पर खाने में ठीक ठाक लगता है। कोई बना कर दे तो तब तो बात ही कुछ अलग होता है, खुद बनाकर खाने में ना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो चलो कोई नहीं, बना तो लिया है हमने, खाना हुआ नहीं है अभी, हमारा खाना बाकी है। सुबह तो वैसे रोटी और दाल खाए थे तो थोड़ा सा पेट भर गया है। और फ्रेंड ये देखो, ये है bathroom organizer, तो हमने ये ऑनलाइन मंगाया है। तो मेरे किचन में भी दो है, मैंने आप सबको दिखाया नहीं, आप लोग वैसे देखे हैं मेरे वीडियो पर, हमने वैसे वीडियो पर बताया नहीं कभी। तो बेसिन के सामने ही है, तो वो थोड़ा सा अलग टाइप का, स्क्वायर टाइप का, रेक्टेंगल टाइप का है। और ये जो है ये कॉर्नर का है और छोटा छोटा भी है ये। तो मैंने सोचा चलो इसका सेट भी कर लेती हूँ मैं और आप सबको दिखा भी देती हूँ। ये भी अच्छा एक कॉर्नर का है। तो पहले यहाँ पर हम लोगों का जो ब्रश वगैरह है ना उसका वो यहाँ पर रहता था। वो ये जो एक देख रहे हैं आप खील के जैसा, उसके उसमें हैंग कर कर रखते थे। तो अभी हमने उसको उतार दिया है। और ये जो है bathroom में दो कॉर्नर में ये दोनों को सेट कर दिया है। और ये जो है साबुन रखा हुआ है ना, ये हम पहले ही लगा दिए थे, जैसे कि किचन में जो लिए हैं ना दो, तो उसके साथ ही ये आया था। तो हमने सोचा और ख़रीदेंगे नहीं, इसको bathroom में लगा देते हैं, तो यहाँ पर लगा दिया था। उसके बाद जब फिर से हमने देखा कुछ अच्छा लगा ये वाला प्रोडक्ट, तो हमने सोचा चलो इसको मंगा लेते हैं। और अभी इसको लगाने के बाद हमें लग रहा है कि ये शायद बेकार ही लगा दिया है यहाँ पर। और अभी इसको उठाकर अलग जगह पर लगा भी नहीं सकते क्योंकि शायद इसका जो ग्लू है ये फिर से ना चिपके कहीं और, तो इसीलिए इसको नहीं उठाना ही बेटर रहेगा। यहाँ पर है तो रहने देते हैं, तो इसको उठाया नहीं है। और इसका नीचे एक कॉर्नर में लगा दिया है एक रैक और ऊपर एक रैक लगा दिया है।
तो ये कुछ ऐसा है, हमने ऐसे organize kiya है। और हमें तो अच्छा लग रहा है ये प्रोडक्ट बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। जैसे कि हमारा जो ये जो प्रोडक्ट है ये सब ऊपर रहता था, मतलब कि जो कॉस्मेटिक्स का सामान है ये ऊपर रखते थे तो उतारने में ना बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी और बहुत ज़्यादा हो गया था ना ऊपर, तो ये उतारूँ तो वो गिर जाता है, ये उतारूँ तो वो गिर जाता है, तब बहुत ज़्यादा मतलब कि गुस्सा आता था। तो अभी गिरेगा नहीं, अभी देखकर हम अच्छे से उतार कर यूज़ कर कर फिर अच्छे से रख पाएंगे यहाँ पर। और फिर ये वाला प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा है, हम इसको मीशो से ऑर्डर किया है। अगर आप भी लेना चाहते हो तो ले सकते हो, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। और वैसे ये टेम्प्रेरी है, परमानेंट नहीं है। अगर आप इसको उतार कर कहीं ले ले जाने का सोच रहे हो तो ले जा सकते हो। तो इसका जो ग्लू है इसको आप अलग से ख़रीदना पड़ेगा, ये तो लगेगा नहीं क्योंकि इसका जो ग्लू है ये ना उठाने के बाद इसको हवा पानी लगने के बाद शायद और चिपकेगा नहीं, तो इसीलिए। और वैसे ये तो हम लोगों का परमानेंट घर नहीं है, तो इसीलिए हमने इसको यूज़ किया है। तो और यूज़ करने में अच्छा ही है। और ये वाला है ना, वो मेरे बेटी बोल रही थी हमको लगाना है, हमको लगाना है, तो वही लगा रही है यहाँ पर। और जिसमें साबुन रखा हुआ है ना, वैसा अभी भी दो रैक है, तो हमने कहीं पर लगाया नहीं, रखे हुए हैं। कभी कहीं पर ज़रूरत होगा तो वहीं पर लगा देंगे, इसीलिए कहीं पर लगाया नहीं है अभी भी।
और फिर मैं bathroom को कुछ ऐसे organize kiya है, ये देखो। तो ये सबसे पहले लगा दिया था ना हमने, तो इसीलिए ना ये थोड़ा सा मतलब ऑफ साइड हो गया है, अच्छा नहीं दिख रहा है यहाँ पर। और ये बेसिन के ऊपर है, पर ये वाला जो बेसिन है ना ये ख़राब है, ये हम लोग यूज़ नहीं करते। ये देखो ये ख़राब है, तो इसीलिए यहाँ पर लगा दिया है हमने। ऐसा और भी दो है तो वो हम लोग रख लिया है, बाद में लगाएंगे कहीं अगर ज़रूरत हो तो। तो कुछ ऐसे हमने organize kiya है और इसको यहाँ पर रख लिया है हमने। और इसमें शैम्पू का पाउच है यहाँ पर।
और फ्रेंड ये लगाते लगाते मेरा पनीर का सब्ज़ी भी हो गया है। तो चलो फ्रेंड अभी रखती हूँ, मिलती हूँ नेक्स्ट और एक ब्लॉग के साथ। ओ हाँ एक चीज़ तो बोलना मैं भूल ही गई। तो मैरी क्रिसमस फ्रेंड आप सबको। मतलब मैं तो ये वीडियो वैसे संडे का है तो पर मैं इसको एडिट कर रही हूँ पच्चीस तारीख को मतलब कोई मंडे को, इसीलिए आप सबको मैरी क्रिसमस।